Of rice crop. The basically the growth phases of rice plant is divided into three phases, that is vegetative, reproductive and ripening phase. अब मैं इसको एक टेबल के माध्यम से समझाऊंगा कि वेजिटेटिव फेज कितने टाइम के लिए रहती है, रिप्रोडक्टिव फेज और राइपनिंग फेज। और जो इरी है, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, इन्होंने इस जो ग्रासेस फैमिली है या बोल रहे हैं राइस क्रॉप है, इनके डिफरेंट स्टेजेस को बनाया है। जैसे आपका ज़ीरो टू नाइन है, टोटल टेन डिस्टिंक्ट स्टेज में इसको डिवाइड किया गया है ग्रास फैमिली का, और इसको न्यूमेरिकली इसको स्केल दिया है ज़ीरो टू नाइन। तो देखते हैं वो कौन कौन से हैं GROWTH STAGES. जीरो स्टेज की बात करें तो ये है from germination to emergence. Germination से लेकर इमरजेंस तक की स्टेज को जीरो स्टेज बोला जाता है, और ये होती है अराउंड हमारी four to five days. Starting में हम क्या करते हैं, प्री जर्मिनेशन करते हैं, सोकिंग करते हैं सीड का for twenty four hours, then another twenty four hours इसको इंक्यूबेटिंग के लिए रख दिया जाता है। फिर उसके बाद जब हम इसका डायरेक्ट हम सीडिंग कर देते हैं सीड बेड में, तो उसके आपके टू और थ्री डेज़ में इस, इसमें क्या हो जाता है, पहली लीफ निकलनी शुरू हो जाती है थ्रू the coleoptile. तो ये जितना भी स्टेज यहाँ से लेकर यहाँ तक, जर्मिनेशन से लेकर इमरजेंस तक की स्टेज है, इसको हम जीरो स्टेज बोलते हैं, और ये होती है अराउंड फोर टू फाइव days. अब है वन स्टेज, ये फर्स्ट स्टेज नहीं है, इसको हम बोल रहे हैं वन स्टेज, ये एक स्केल है, और ये हमारी सीडलिंग स्टेज। और सीडलिंग स्टेज ये तैयार हो जाती है हमारी eighteen to twenty days after sowing. हम सीड बेड में जब नर्सरी में सोइंग करते हैं, अठारह से बीस दिन बाद जो पौधा तैयार हो रहा है उसको हम सीडलिंग बोलते हैं, जो कि रेडी होता है ट्रांसप्लांटिंग के लिए। Then उसके बाद टू स्टेज, ये है आपका टिलरिंग। टिलरिंग कब होती है शुरू? देखो हमारी सीडलिंग शुरू हो गई थी, सीडलिंग जो ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो गई थी बीस दिन में हो गई थी। उसके बाद जब हमने ट्रांसप्लांटिंग करी तो ट्रांसप्लांटिंग के थर्टी डेज आफ्टर ट्रांसप्लांटिंग ये तब हमारी टिलरिंग होनी शुरू हो जाती है। उसके बाद होता है थ्री स्टेज, यानी कि स्टेम एलोंगेशन। तो ये सारी की सारी स्टेज आती है हमारी वेजिटेटिव स्टेज में, and it is of about forty five to fifty five days. तो ये आपको याद रखना है कि जो वेजिटेटिव स्टेज होती है राइस की वो होती है forty five to fifty five days, and it may varies according to the varieties. Now come to the four stage, stage four, that is panicle initiations to booting. तो शुरुआत में होता क्या है कि जो पेनिकल प्राइमोडियम होता है वो निकलना शुरू हो जाता है, थोड़ा सा पार्ट इसका दिखना शुरू हो जाता है। अभी मैं अगले फोटो में दिखाऊंगा, अगले स्लाइड में दिखाऊंगा कि पेनी पेनिकल इनिशिएशन होता क्या है। अब यहाँ से लेकर बूटिंग तक, बूटिंग क्या होता है, देखो पेनिकल तो डेवलप हो गया, लीफ सीथ जो बोल रहे हैं फ्लैग लीफ सीथ है उसके अंदर डेवलप हो गया। उसके बाद धीरे धीरे वो क्या हो जाता है, ब्रॉडर होना शुरू हो जाता है, बल्जिंग होनी शुरू हो जाती है। जैसे मान लीजिए ये आपका लीफ सीथ थी, फ्लैग लीफ सीथ, ये निकली है फ्लैग लीफ सीथ, तो इसके अंदर जो हमारा पेनिकल था ये तो पहले डेवलप हुआ, पॉलन ग्रेन मैच्योर हुए, फिर उसके बाद धीरे धीरे करके बल्जिंग होने लग जाती है, ऐसे ब्रॉडर होने लग जाता है, तो इसको बोला जाता है बूटिंग स्टेज। आपको दिखा देता हूँ मैं बूटिंग स्टेज होता क्या है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये तो जो आप पहली इमेज देख रहे हैं, यहाँ तो हमारी जो इमरजेंस वाली स्टेज है, जर्मिनेशन टू इमरजेंस, ये यहाँ पर आपका प्राइमरी लीफ निकल गया। देखो ये, ये तो है आपका coleoptile, that is the white part. फिर इससे निकलना हमारा प्राइमरी लीफ ये, और नीचे यह है रेडिकल, और रेडिकल में ये होता है हमारा कोलियोराइजा, कोलियोराइजा से ये रेडिकल, ठीक। और जो यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके अगली वाली इमेज, ये लीफ सीथ को ऐसे तोड़ के देख रहे हैं तो ये इसके अंदर पेनिकल डेवलप हो रहा है। तो ये स्टेज होती है हमारी बूटिंग स्टेज। बूटिंग स्टेज में क्या होता है, बल्जिंग होने लग जाती है, जो पेनिकल का साइज है वो इंक्रीज होने लग जाता है, समझ रहे हैं आप। जो लीफ सीथ है वो ऐसे ब्रॉडर होने लग जाती है, बल्जिंग होती है, तो इसको हम बोलते हैं बूटिंग स्टेज। और नीचे वाले स्टेज में आप पूरा देख सकते हैं ये पेनिकल इनिशिएशन से लेके बूटिंग का अंदर की बात है, ये ये सब अंदर हो रहा है, जो फ्लैग लीफ सीथ है उसके अंदर हो रहा है पहले, फिर ये, फिर ये, धीरे धीरे करके डेवलप होके लास्ट में ऐसा हो जाता है। अब ये बाहर नहीं निकला है लीफ सीथ से, ये निकलता है हमारा पेनिकल एक्सर्शन यानी कि हेडिंग, हेडिंग स्टेज, वो आती है फिफ्थ स्टेज। ये फिफ्थ तो नहीं, इसको सिक्स्थ स्टेज कहेंगे, बट स्केल है इसका स्टेज फाइव, स्टेज फाइव। इसमें होता है हमारा हेडिंग और पेनिकल एक्सर्शन। अब बेसिकली इसमें होता क्या है हेडिंग में, ये हम बात कर लेते हैं। हेडिंग की बात करें तो हेडिंग में पेनिकल का इमरजेंस होता है from the tip of the flag leaf sheath, तो इसमें लगते हैं अराउंड फाइव टू फिफ्टीन डेज। तो ये होता है हमारा हेडिंग स्टेज। अगर आपसे पूछें कि पेनिकल का इमरजेंस कौन सी स्टेज में होता है, तो होता है हेडिंग स्टेज। अगला है फ्लावरिंग। फ्लावरिंग स्टेज में क्या होता है, फ्लावरिंग में एंथर्स जो होते हैं और या बोल रहे हैं स्पाइकलेट जो होता है, वो स्पाइकलेट के जो लेमा पेलिया होता है वो खुल जाता है और एंथर्स से जो पॉलन है वो स्टिग्मा में जाते हैं, फर्टिलाइजेशन होता है। तो टोटली अगर हम इसको समअप करके देखें, ये पूरा का पूरा क्या है, रिप्रोडक्टिव स्टेज। कहाँ से लेकर, पेनिकल इनिशिएशन से लेकर फ्लावरिंग की जो स्टेज है यानी फर्टिलाइजेशन तक की जो स्टेज है उसको हम बोलते हैं रिप्रोडक्टिव स्टेज। अब बहुत बार क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि राइस क्रॉप में जो रिप्रोडक्टिव फेज है वो कब स्टार्ट होता है, तो आप इसका आंसर दे सकते हैं 55 days, yes 55 to 60 days after transplanting. जैसा कि आपको पता होगा कि वेजिटेटिव स्टेज 45 टू 55 डेज चलती है, या तो इसके बाद से रिप्रोडक्टिव फेज हमारी स्टार्ट हो जाती है। Now comes to the ripening stage. Ripening stage भी थर्टी डेज तक की रहती है, इसमें तीस दिन लगते हैं राइपनिंग होने में। सबसे पहली स्टेज है मिल्क ग्रेन स्टेज, फिर है डफ ग्रेन, फिर है मैच्योर ग्रेन। इमेज के थ्रू हम इसको समझते हैं। देखो ये मिल्क ग्रेन, इसमें क्या होता है, पहले मिल्किंग होनी शुरू हो जाती है, मिल्किंग होती है और इसमें जो फ्लैग लीव्स होते हैं और जो टू लोअर लीव्स होती हैं वो ग्रीन रहती हैं, उसके नीचे वाली सब ड्राई हो जाती हैं। एक तो जो ऊपर की फ्लैग लीव है टॉप मोस्ट लीव वो, और उससे नीचे की दो लीव ये ग्रीन रहती हैं और नीचे की सारी ड्राई हो जाती हैं। अगली स्टेज है डफ ग्रेन स्टेज, इसमें सॉफ्ट डफ बनता है। इसमें क्या होता है कि जो हमारे जो लीव्स हैं other than the flag leaf, flag leaf जो टॉप मोस्ट लीफ है वो तो ग्रीन रहती है, उसके अलावा जितनी भी लीव्स होती हैं सबकी सब येलो हो जाती हैं। अगली है मैच्योर ग्रेन। मैच्योर ग्रेन में सारी की सारी लीव्स येलो में कन्वर्ट हो जाती हैं। Sometimes in some varieties the flag leaf remains green. Okay.